नमस्कार, मैं डॉक्टर रचना HIIMS हॉस्पिटल डेराबस्सी से। लास्ट वीडियो में हमने बात की थी कि कैंसर क्या होता है, क्या-क्या वजह रहती है कैंसर के होने की। अभी हम बात करेंगे कि घर में ही क्या कुछ छोटे-मोटे चेंजेस करके हम इस बीमारी को अवॉइड कर सकते हैं और अगर ये बीमारी है तो उसको मैनेज कर सकते हैं, उसको रोकने की कोशिश कर सकते हैं। सीधी सी बात है कि जो कैंसर के सेल्स हैं वो इरेगुलर ग्रोथ में हैं, तो उसको डाइट ना मिलना एक बहुत अच्छी चीज़ रहेगी कैंसर के सेल्स को बढ़ने से रोकने के लिए। तो उसका नरिशमेंट रोकने के लिए जो सबसे बड़ी चीज़ है जो हम HIIMS में फॉलो करवाते हैं वो है लंघन, उपवास। तो fasting एक बहुत अच्छा प्रोसेस है cancer cells को ख़त्म करने के लिए। तो यदि अगर आप इंटरमिटेंट fasting कर सकते हैं 16 आवर्स की डेली तो बहुत अच्छी बात है, और यदि नहीं कर सकते हैं तो वीकली वंस या वीकली ट्वाइस टोटल fasting करके सिर्फ लिक्विड डाइट पे अगर आप करते हैं तो वो भी एक कोशिश होती है cancer cells को रोकने के लिए। इसके अलावा जो नेचुरल चीज़ें हैं, जैसे जो नेचर ने हमें दिया, जैसे कि रॉ चीज़ें हैं, फ्रूट्स हैं, सैलेड है, जिनको बहुत ज़्यादा चेंज किए बिना लिया जा सके, इस तरह की डाइट की हेल्प ज़्यादा लेनी है। जो प्रोसेस्ड फूड होता है या जिनके गुणों को कन्वर्ट करके जब खाते हैं हम, तो वो कहीं ना कहीं रेजिड्यूज बनने के चांसेस रहते हैं। वो खाना हमारा पूरी तरह से 100% डाइजेस्ट नहीं होता है और जब वो डाइजेस्ट नहीं होता है तो कहीं ना कहीं आम फॉर्मेशन और कहीं ना कहीं वो रेजिड्यू फॉर्मेशन रहती है, और ये रेजिड्यूज बहुत बड़ा कारण होते हैं आपके cancer cells को बढ़ाने के लिए। तो इसमें हमें क्या करना है, जितना हो सके नेचर के क्लोज रहना है और बहुत ज़्यादा आर्टिफिशियल चीज़ों से बच के रहना है। जैसे पूरा पूरा दिन हम अपने एसी चैम्बर्स में रहते हैं, सनलाइट का एक्सपोजर बिल्कुल नहीं है, फ्रेश एयर बिल्कुल नहीं है, तो बाहर निकलें, सूरज की रोशनी में आए, कम से कम 3 से 4 घंटे की रोशनी तो शरीर पे होनी ही चाहिए। इसके अलावा रात के समय जब सो रहे हैं तो अगर हो सके तो हार्ड मैट्रेसेस हो और लाइट्स जो हैं वो बिल्कुल डिम या बिल्कुल स्लो लाइट्स में सोना है। बहुत ज़्यादा ब्राइट लाइट्स रात में अपने वॉशरूम में भी ना हो। इसके अलावा जो प्रोसेस्ड चीज़ें आती हैं उसमें white sugar, white salt, plastic use, ये अवॉइड करेंगे तो भी हम कैंसर से खुद को बचा सकते हैं। अगली वीडियो में हम बताएंगे कि आयुर्वेदा और पंचकर्मा में हम किस तरह से कैंसर को ट्रीट करते हैं। धन्यवाद।